नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में OnePlus 10T 5G vs. OnePlus 10R 5G का फुल डेप्ट कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो 10T 5G में 6.42 इंच जबकी 10R 5G में 6.43 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है विडि की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 2.97 इंच की विडि मिलती है बात करें थिकनेस की तो 10T5G में 0.35 इंच जबकि 10R5G में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो 10T5G में 203.5 ग्राम्स जबकि 10R5G में 186 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कुमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Fluid AMOLED की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही 20.1 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.7 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही, 1080 x 2412 मिलता है, स्क्रीन तु बॉडी रेशियो, 10T 5G में 88.18 प्रतिशत जबकी 10R 5G में 87.9 प्रतिशत मिलता है, बात करें PPI डेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही, 394 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है, अब देखते हैं वाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है, अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की, दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो 10T 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखर में माक्रो कैमरा देखने को मिलता है, और 10R 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखर में माक्रो कैमरा देखने को मिलता है, बात करें विडियो कैमरा की तो 10T 5G में 9 डिफरेंट टाइप के नीटी सिंगल देखने को मिलता है जिसमें चार्ड यो जिसमें की ये और राइंशन देखने को मिलता है। सबसे पहले CPU जो की स्पीच के हिसाब से देखा जाये 고양ज सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं जी पी यू की बात करें तो 10T 5G में Adreno 730 जबकी 10R 5G में Mali-G610 MC6 मिलता है चिप सेट की बात करें तो 10T 5G में Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 और 10R 5G में MediaTek Dimensity 8100 Max मिलता है बात करें RAM की तो 10T 5G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB 16GB की RAM मिलती है जबकी 10R 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो 10T 5G में 3 variant देखने को मिलता है, जिसमें 128GB, 256GB, 256GB की storage मिलती है जबकि 10R 5G में 2 variant देखने को मिलता है, जिसमें 128GB, 256GB storage मिल जाती है. expandable memory दोनों फोन में नहीं है, operating system दोनों फोन में, android V12 देखने को मिलती है, बाटरी 10T 5G में 4800MH, जबकि 10R 5G में 5000MH देखने को मिलती है, अई अब main feature को देखते हैं, colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही, दो colors option देखने को मिलते हैं, सब information देखने के बाद बात करें price की तो, 10T 5G में 3 variant देखने को मिलते हैं, जो की 8GB RAM 128GB storage के साथ 55,999 रूपीज, 12GB RAM 256GB storage के साथ 54,999 रूपीज, 16GB RAM 256GB storage के साथ 55,999 रूपीज में मिल जाता है, जबकि बात करें 1 plus 10R 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं, जो की 8GB RAM 128GB storage के साथ 38,999 रूपीज, 12GB RAM 256GB storage के साथ 42,999 रूपीज में मिलते हैं, दोस्तों अब बात करते हैं, प्रांजट कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो, 1 plus 10T 5G में 6 फाइदे और एक नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें 1 plus 10R 5G की तो उसमें 6 फाइदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है, Finally बात करें है result की तो display में दोनों फोन सेम ही है, main camera में दोनों फोन सेम ही है, front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है, performance में 10T 5G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवो वी 23 प्रो 5G है, दुसरा रियल मी जी टी नियो 3 5G 150 वाट है, तीसरा वन प्लस टैन आर 150 वाट 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें गूगल पिक्सल 6A 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना